Competition community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Hostel warden का वैकेंसी आ चुका है और इसी को हम ध्यान में रखते हुए अपने कंप्यूटर की क्लास की आज से शुरुआत करेंगे। आज हम कंप्यूटर का पहला यूनिट कंप्यूटर एक परिचय को कवर करेंगे। आप लोग अपनी सिलेबस को देखते चलिएगा क्योंकि सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके किसी भी एग्जाम के लिए। तो आप देखते हैं कि आपके कंप्यूटर में जो Hostel warden का सिलेबस है उसमें पहला यूनिट कंप्यूटर एक परिचय लिखा हुआ है। क्या होता है कंप्यूटर, कंप्यूटर शब्द कहाँ से आया और इसके जनक कौन है, इसकी उपयोगिता क्या है, इसकी विशेषता क्या है, ये सब हम देखते हुए चलेंगे आपके किसमें, आपके कंप्यूटर एक परिचय में। सबसे पहले अगर कंप्यूटर के फादर की बात करें, कंप्यूटर के आविष्कारक की बात करें तो किसका नाम जाना जाता है, तो आप जानते होंगे ये चार्ल्स बेबेज जी हैं। तो चार्ल्स बेबेज को क्या किया जाता है, आपके कंप्यूटर के फादर के रूप में जाना जाता है। क्यों, क्यों नहीं, क्योंकि इन्होंने कंप्यूटर के क्षेत्र में क्या किया, अपना विशेष योगदान दिया है। ये एक ऐसे विशेषज्ञ थे, ऐसे दार्शनिक थे जिन्होंने कंप्यूटर के क्षेत्र में अपना बहुत ही महत्वपूर्ण समय और उपयोगिता को क्या किया है, दर्शाया हुआ है। तो Charles Babbage, Charles Babbage the father of the computer. क्या होता है कंप्यूटर, हम ये समझने का प्रयास करेंगे। कंप्यूटर, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कंप्यूटर क्या होता है कि हमारे जो डेली लाइफ में होता है वो कंप्यूटर हमें देखने को मिलता है। हम पुरातन काल से लेकर, अर्थात प्राचीन काल से लेकर वर्तमान तक कंप्यूटर यूज कर रहे हैं। भले ही कंप्यूटर का हमें पैटर्न या स्वरूप अलग-अलग रूपों में देखने को मिल रहा है। प्राचीन काल में कंप्यूटर का उपयोग सिर्फ गणना के रूप में किया जाता है, जिसमें पहला कंप्यूटर आपका अबेकस है। ये एक प्रकार का क्या बहुत ही पुराना कंप्यूटर है जिसमें कंप्यूटर की शुरुआत हो चुकी थी। हम कंप्यूटर का उपयोग अपनी जरूरत के हिसाब से हमेशा करते आ रहे हैं। प्राचीन काल में हमारी जरूरतें कम थी, इसलिए कंप्यूटर का जो व्यापक रूप था वो थोड़ा कम था। क्योंकि हमारी जरूरतें अब क्या होती जा रही हैं, बढ़ते जा रही हैं, इसलिए हमारा जो कंप्यूटर का रूप है या स्वरूप है वो भी क्या होते जा रहा है, व्यापक होते जा रहा है। तो हम जब कंप्यूटर का आविष्कार या कंप्यूटर का विकास और उसकी पीढ़ियां पढ़ेंगे तब आप इसे डिटेल से समझेंगे कि किस प्रकार से एक छोटे से कंप्यूटर, छोटे से कंप्यूटर का मतलब आपके साइज से नहीं है, छोटे से कंप्यूटर का अर्थ यहाँ पर आपके कार्यों से है। तो वो कंप्यूटर जिसका कार्य एक एकदम सीमित था, उस सीमित कार्य से लेकर आज कंप्यूटर हर जगह क्या है, विद्यमान है। तो इसी चीज को हम आगे अध्ययन करेंगे कंप्यूटर की पीढ़ियां और कंप्यूटर के विकास में। आज हम ये समझेंगे कि कंप्यूटर क्या होता है।
कंप्यूटर क्या होता है? देखिए, सबसे पहले अगर हम कंप्यूटर शब्द की बात करें तो जो हमारा कंप्यूटर शब्द है वो लेटिन भाषा के कम्यूट से लिया गया है, जिसका अर्थ क्या होता है? संगणक या गणना करने वाला। इसे हम हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक या गणने वाला, गणना करने वाला। क्यों? क्योंकि जो आपका कंप्यूटर होता है ना, वो गणना करने में क्या करता है? आपकी विशेष भूमिका निभाता है। साथ ही क्या करता है कंप्यूटर? कंप्यूटर का यूज केवल कैलकुलेशन करने के लिए किया जाता था। कब किया जाता था? प्राचीन काल में। हमारा जो कंप्यूटर था उसका यूज प्राचीन काल में केवल कैलकुलेशन करने में किया जाता था। वो कंप्यूटर कौन था आपका? अबेकस था। लेकिन अब क्या है, कंप्यूटर का स्वरूप बदल चुका है, क्योंकि अब की जरूरतें जो हैं वो भी बदल चुकी हैं। तो पहले जो कंप्यूटर होता था उसका उपयोग किसमें किया जाता था? आपके कैलकुलेशन के लिए किया जाता था। लेकिन आज का जो कंप्यूटर है उसका उपयोग सिर्फ आपके कैलकुलेशन तक ही सीमित नहीं है, बल्कि कहाँ है आपके, इसका कंप्यूटर का यूज हम क्या करते हैं? डॉक्यूमेंट बनाने में। अगर आप देखते होंगे आप कोई चीज स्कैन कर रहे हैं, उसे पीडीएफ में कर रहे हैं, तो ये क्या कर रहा है? एक प्रकार का कंप्यूटर के मदद से ही तो आप ये सारे काम कर रहे हैं। किसका? आपके डॉक्यूमेंट बनाने में। साथ ही मेल, आप जो भी मेल करते हैं, मेल को क्या करते हैं? प्राप्त करते हैं, सब किसके जरिए हो रहा है? आपके कंप्यूटर के जरिए हो रहा है। आप लिसनिंग करते हैं, कोई भी काम, ऑडियो, वीडियो, प्ले गेम्स, आप गेम्स वगैरह जो खेलते हैं, ठीक है, डाटाबेस प्रिपरेशन करते हैं, ये सब किसके आधार पर हो रहा है? आपके कंप्यूटर के आधार पर हो रहा है। कंप्यूटर एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मैंने एक बात बार बार मैं कह रही हूँ कि कंप्यूटर हमेशा हमें यूज देखने को मिला है। क्यों, कैसे? क्योंकि जब आप प्राचीन काल में थे तो प्राचीन काल में आपकी जरूरतें कम थी, ना आपको वीडियो से मतलब था, ना ऑडियो से, ना आपका डॉक्यूमेंट से, ना पीपीटी से, ना अदर किसी चीज से। उस समय घटनाएं भी कम होती थी, आविष्कार भी नहीं होता था, तो कंप्यूटर क्या था, एक उसकी एक निश्चित सीमा थी। वो कंप्यूटर क्या करता था, सिर्फ गणना का काम करता था। लेकिन अब का जो कंप्यूटर है वो कंप्यूटर क्या करता है, वो सारे काम करता है जहां जहां आपकी सोच भी नहीं जा सकती है। तो ये है आज का कंप्यूटर। और कहाँ यूज होता है, देखिए आप बैंकों में देखते होंगे, बैंकों में जितना भी काम हो रहा है किसके थ्रू हो रहा है, आपके कंप्यूटर के थ्रू हो रहा है। हॉस्पिटल में हो, अंतरिक्ष में हो, आपकी किसी बड़ी बड़ी कंपनियों में हो, फैक्ट्रियों में हो, यहाँ सब हमें क्या देखने को मिल रहा है, आपका कंप्यूटर देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार शैक्षणिक संस्थानों, आप इसे ऐसे समझ सकते हैं, देखिए अगर आप डिजिटल बोर्ड में पढ़ाई कर रहे हैं, पहले आप किससे पढ़ाई करते थे, एक पुरानी पद्धति के माध्यम से पढ़ते थे, उस समय ऐसा कोई डिजिटल बोर्ड नहीं होता था। लेकिन आज कंप्यूटर के कारण आप क्या कर रहे हैं, साक्षात चीजों को देख रहे हैं और सुन पा रहे हैं बिना वहां प्रेजेंट हुए। तो ये है हमारे कंप्यूटर की क्वालिटी। कंप्यूटर का उपयोग कार्यालयों में, घरों में, दुकानों में और कहाँ किया जाता है? कंप्यूटर का बहुतायत रूप से ही नहीं बल्कि व्यापक रूप से भी किया जाता है। मैंने आपसे कहा कि आप जहां तक सोच भी नहीं सकते वहां तक कंप्यूटर अपना काम करता है।
सबसे अब ये तो हो गई कंप्यूटर के उपयोग की बात। अब कंप्यूटर का फुल फॉर्म, क्योंकि आप देखते होंगे कि हर एक शब्द होता है जिसका एक अर्थ होता है, तो हमारा जो कंप्यूटर है उसका भी एक निश्चित अर्थ है जिसके आधार पर क्या किया गया है, कंप्यूटर को बनाया गया है या इसका निर्माण किया गया है। अब देखिए यहाँ पर कंप्यूटर ये आपका वर्ड लिखा हुआ है, इस एक एक जो आपके वर्ड्स हैं इन सबका क्या है हम अर्थ समझेंगे। सबसे पहले सी का मतलब क्या होता है, तो सी का मतलब होता है सामान्यता या आमतौर पर, क्योंकि कंप्यूटर क्या होता है, एक कॉमन होता है, ये सामान्यता या आमतौर पर सभी जगह प्रयोग सभी के द्वारा किया जा सकता है। दूसरा अर्थ क्या होता है, ओ का मतलब होता है ऑपरेटर या ऑपरेट करने वाला। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर जो होता है वो किसका कार्य करता है, आपके संचालन का कार्य करता है। तो आपका सी से क्या हो गया, कॉमन हो गया, आपका ओ से ऑपरेटर हो गया, और आपसे आपका एम से क्या होगा, ये कंप्यूटर क्या है, एक प्रकार का मशीन है। जब भी म, क्या कहते हैं कंप्यूटर के आविष्कार की हम बात करेंगे तो हर सन में या कह सकते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी हमें कंप्यूटर एक मशीन के रूप में मिला है, चाहे आप अबेकस से लेके वर्तमान के कंप्यूटर को भी देखेंगे तब भी। देखिए यहाँ कहने का मतलब ये है, मशीन का मतलब ये है कि कंप्यूटर एक प्रकार का क्या है, मशीन है। जब आप प्राचीन काल में भी यूज करते थे, जो कि क्या होता था, अबेकस। पहले मैं अबेकस को बता देती हूँ, एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि अबेकस होता क्या है। देखिए अबेकस ऐसा होता है कि ये एक प्रकार का क्या होता है, इसमें छड़ लगा रहता है, इसमें मोतियां लगी होती हैं इस तरह से, और इस इसमें भी क्या होता है आपका छड़ लगा होता है। इसमें हम क्या करते हैं, काउंटिंग का काम करते थे। तो ये हमारा सबसे पहला कंप्यूटर है अबेकस, जिसमें सिर्फ क्या होता था, आपका गणना होता था। इसकी मदद से हम क्या करते थे, जोड़ घटाव की प्रक्रिया को करते थे। तो ये भी एक प्रकार का क्या था, हमारा कंप्यूटर था। अब लेकिन जो कंप्यूटर है वो सारे काम को कर सकता है। तो C for commonly, O for operated, M for machine. अब आती है पी की बात। पी का मतलब होता है पर्टिकुलर। पर्टिकुलर मीन्स यहाँ पर पी का मतलब पर्टिकुलर का इसलिए लिया गया है क्योंकि पर्टिकुलर का मतलब होता है कि ये विशेष रूप से या पर्टिकुलर रूप से हर कार्य को कर सकता है, किसी विशेष उद्देश्य के लिए भी ये कार्य करता है और किस चीज के लिए कार्य करता है, एक आ, कह सकते हैं एक निश्चित आ, देखिए यहाँ पर पर्टिकुलर का मतलब क्या है, पी फॉर पर्टिकुलर लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर पी का मतलब क्या है, पर्टिकुलर मीन्स होता है कि ये जो हमारा कंप्यूटर है ये किसी भी विशेष क्षेत्र पे काम करता है, चाहे आपका आपका मेडिसिन के क्षेत्र में हो, आपके अंतरिक्ष के क्षेत्र में हो, या आपका एजुकेशन के क्षेत्र में हो, या आपकी बड़ी बड़ी कंपनियां हो, या आपका व्यापार हो, ये सब क्या करता है कंप्यूटर एक पर्टिकुलर रूप से काम करता है, एक विशेष रूप से काम करता है। इसलिए यहाँ पर पी का मतलब क्या है, पर्टिकुलर। नेक्स्ट है आपका यू। यू का मतलब यूज्ड फॉर, मतलब ये प्रयुक्त किया जाता है या उपयोग किया जाता है, इसलिए यहाँ पर यू का मतलब यूज्ड फॉर वर्ड यूज हुआ है। टीचिंग, टी का मतलब यहाँ पर टीचिंग इसलिए है क्योंकि जो कंप्यूटर है ना, इसने क्या किया, एजुकेशन में क्रांति लाकर रख दी है। तो टीचिंग में आपके शिक्षण कितना बेहतर होगा ये आपका कंप्यूटर डिसाइड करता है। कहने का मतलब ये है कि आज आप यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, साक्षात चीजों को आंख से देख भी पा रहे हैं, आप मुझे सुन भी पा रहे हैं, तो ये सब क्या हो रहा है, टीचिंग को बेहतर बना रहा है। कौन, आपका कंप्यूटर। टीचिंग जितना बेस्ट होगा आपका एजुकेशन भी उतना बेस्ट होगा। तो यहाँ पर ई का मतलब क्या होगा, यहाँ पर ई का मतलब एजुकेशन। तो टीचिंग और एजुकेशन क्या एक दूसरे से कनेक्टेड है, क्योंकि बिना टीचिंग के एजुकेशन अच्छा नहीं हो सकता और बिना कंप्यूटर के टीचिंग नहीं हो सकता। आर का मतलब यहाँ पर रिसर्च से है, चाहे आपका बड़े बड़े जितने भी आपके वैज्ञानिक हैं, साइंटिस्ट हैं, आप देखते होंगे नासा वगैरह, हमारे इसरो में जितने भी सैटेलाइट वगैरह सब भेजा जा रहा है, वो सब किसके माध्यम से, सब कंप्यूटर के माध्यम से। तो जितने भी कंट्रियां हैं जो काम कर रहे हैं, चाहे वो परमाणु बम पे हो या किसी उपग्रह पे हो, किसी भी फील्ड पे काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, वो किसके माध्यम से कर रहे हैं, आपके कंप्यूटर के माध्यम से कर रहे हैं। तो कंप्यूटर का मतलब आप समझ गए होंगे, इसका अर्थ भी आप समझ गए होंगे। सी का मतलब सामान्यतः, ओ का मतलब ऑपरेट मतलब संचालित करने वाला, एम से मशीन क्योंकि एक प्रकार का मशीन है, पी से पर्टिकुलर विशेष क्षेत्र में। अर्थात कंप्यूटर को फिर से मैं बताती हूँ आपको, सामान्यतः संचालित करने वाला यह एक ऐसा मशीन है जो विशेष रूप से क्या किया जाता है, प्रयुक्त किया जाता है। कहाँ प्रयुक्त किया जाता है? आपके तकनीकी क्षेत्र में, शैक्षणिक क्षेत्र में और अनुसंधान में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं हम। अब परिभाषा की बात आती है कि परिभाषा आखिर कंप्यूटर होता क्या है। अगर हम इसका डेफिनेशन देखें कि हमारा कंप्यूटर होता क्या, तो कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर अपने आप कार्य करने वाला मशीन है। अगर आप उसको कोई निर्देश दे दोगे, कोई कार्य दे दोगे, तो कंप्यूटर क्या करेगा, स्वयं से अपने सारे काम करेगा। किसके अनुसार? आपके निर्देशों के अनुसार।
और क्या करता है ये कंप्यूटर? डाटा तथा निर्देशों को इनपुट के रूप में ग्रहण करता है। यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है इनपुट। इनपुट क्या होता है? इनपुट वो होता है जिसमें आप चीजों को क्या करते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप ऐसे समझ सकते हैं गूगल से। देखिए, अगर आप गूगल में कोई चीज क्या कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, अगर आप सर्च कर रहे हैं तो वहां पर आप किसका उपयोग कर रहे हैं, कीबोर्ड का उपयोग कर रहे हैं, ठीक है। तो कीबोर्ड के माध्यम से आप क्या कर रहे हैं, चीजों को खोजने का प्रयास कर रहे हैं, तो वो चीजें कंप्यूटर में जाती है। फिर खूब खोजबीन प्रोसेसिंग के बाद क्या होता है, आपका जो रिजल्ट आता है वो होता है आपका आउटपुट। इनपुट का मतलब जो आप कंप्यूटर को निर्देश देते हैं, ठीक है, और जो रिजल्ट वापस आता है वो क्या होता है, आपका आउटपुट होता है। फिर जब इनपुट के रूप में क्या करता है, हम गूगल में मान लीजिए कोई सर्च किए, मान लीजिए सर्च किए कि व्हाट इज कंप्यूटर, तो हमारा जो सवाल था व्हाट इज कंप्यूटर, तो ये क्या हो गया, आपका इनपुट हो गया। उसके बाद क्या होता है, ये उसका विश्लेषण करता है। विश्लेषण करने के बाद जो आपका आंसर निकल कर आता है, जो जवाब निकल कर आता है, वो क्या होता है आपका, वही परिणाम आपका आउटपुट के रूप में होता है। ये था एक छोटा सा एग्जाम्पल, इसे आप ऐसे ही समझ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इनपुट और आउटपुट का कुछ एग्जाम्पल है। इनपुट क्या होता है, इनपुट में आपका माउस आता है। क्यों? क्योंकि आप माउस के सहारे कोई चीज क्या करते हो, सर्च करते हो। क्योंकि आप जब कोई चीज को क्या करोगे, खोजने का प्रयास करोगे किसी के माध्यम से, वो आपका इनपुट होगा। और क्या होता है आपका कीबोर्ड, आप कीबोर्ड के द्वारा भी कंप्यूटर में क्या करते हो, काम करते हो। ये आपका क्या है, कीबोर्ड है, ये आपका माउस है। दूसरा है आपका स्कैनर। स्कैनर से भी आप क्या करते हैं, चीजों को स्कैन करते हैं। आपका अगर मैं सामान्य भाषा में कहूँ तो आपका जो सवाल होगा जो आप कंप्यूटर से करेंगे वो आपका इनपुट होगा। इसे आप व्यवहारिक रूप से समझे कि आप जो भी सवाल करते हैं ना वो आपका इनपुट के रूप में होगा और जो जवाब निकल कर आता है वो आपका आउटपुट होगा। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक क्या होता है, ये भी एक प्रकार का इनपुट होता है जिसके जरिए आप चीजों को क्या करते हैं, खोजते हैं। ये आपका जॉयस्टिक है। माइक, ठीक है, वेबकैम, ये सब क्या है आपके इनपुट में आते हैं। जब आप कोई चीज क्या करते हैं, सर्च करते हैं, तो उसमें प्रोसेस होता है। किसके माध्यम से, आपके सीपीयू के माध्यम से। सीपीयू कंप्यूटर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, सीपीयू का full form central processing unit, क्योंकि ये क्या करता है, प्रोसेसिंग का काम करता है। तो जब आप इनपुट मतलब जब कोई चीज आप खोजते हैं तो उसमें क्या होती है, प्रोसेसिंग होती है। प्रोसेसिंग के बाद क्या होता है, आपका रिजल्ट एक आउटपुट के रूप में आता है। वो रिजल्ट आपका क्या आता है, स्क्रीन में आता है, स्क्रीन में, तो जिन्हें आप क्या बोलते हैं, आप मॉनिटर बोलते हैं। और आप कोई चीज क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। आप देखते होंगे आप डालते हैं उसमें तो वो प्रिंट या हार्ड कॉपी के रूप में बाहर आता है। तो आपका रिजल्ट फाइनली आ रहा है ना, तो वो क्या होगा, आपका वो आपका आउटपुट होगा। ये क्या है आपका जो प्रिंटर है, ये आपका आउटपुट है, क्योंकि आप अगर इसमें कोई चीज स्कैन करते हैं तो वो क्या है, रिजल्ट बाहर आ रहा है। अब देखिए कंप्यूटर, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा जो कंप्यूटर है उसका उपयोग कहाँ यूज किया जा रहा है, आप अंतरिक्ष में सैटेलाइट को करने के लिए, ठीक है। आपका जो फिल्म इंडस्ट्री है वहां पर भी कंप्यूटर का उपयोग देखने को मिल रहा है, एरोप्लेन में देखने को मिल रहा है। तो ये सबका उपयोग कहाँ देखने को मिल रहा है हमें, इन सब चीजों में देखने को मिल रहा है। आजकल विश्व के हर क्षेत्र में, अर्थात ऐसा कोई क्षेत्र नहीं बचा है जहां पर कंप्यूटर का यूज ना हो रहा हो। तो विश्व का ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां पर कंप्यूटर का प्रयोग ना हो रहा हो। कहाँ कहाँ उपयोग हो रहा है, आपके अंतरिक्ष में हो रहा है, फिल्म निर्माण में हो रहा है, यातायात, आप जो ट्रेवलिंग कर रहे हैं उसमें भी कंप्यूटर का यूज हो रहा है, उद्योग व्यापार में हो रहा है, रेलवे स्टेशन में हो रहा है, स्कूल, कॉलेज, एयरपोर्ट, ये क्या है आपका एरोप्लेन है, और ये कहाँ से संचालित होता है, आपके एयरपोर्ट में होता है। तो एयरपोर्ट में ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो अपने कार्य को क्या करते हैं, निष्पादित करते हैं। आदि कंप्यूटर द्वारा जहां एक तरफ वायुयान, रेलवे तथा होटलों में सीटों का आरक्षण होता है, वहीं दूसरी तरफ बैंकों में कंप्यूटर की वजह से कामकाज सटीकता और बहुत तेजी से होता है। कंप्यूटर ने क्या किया है, काम में क्रांति ला दिया है। मतलब ये जो काम मनुष्य क्या नहीं कर सकता है, साल भर में भी नहीं कर पाता, वो काम ये कुछ मिनटों या सेकंडों में कर दिखाता है। तो ये है कंप्यूटर की उपयोगिता। ये आपका क्या है, फैक्ट्री वगैरह। आप देखिए यहाँ मशीन लगे हुए हैं, यहाँ कंप्यूटर से काम हो रहा है, चाहे इस फैक्ट्री की बात करें या इस फैक्ट्री की बात करें, इन दोनों में क्या हो रहा है, कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है, इसके माध्यम से काम बहुत तेजी से हो रहा है। आपका स्टेशन हो या आपका क्लासरूम, आप देख सकते हैं कि एक टीचर है जो क्या कर रही है, डिजिटल बोर्ड के माध्यम से बच्चों को साक्षात सोलर सिस्टम के बारे में बता रही है, यूनिवर्स के बारे में बता रही है। तो बच्चा क्या कर रहा है, इसे आंखों से देख रहा है कि अच्छा इस तरह से चीजें होती हैं, वो साक्षात चीजों को देख रहा है। किसके माध्यम से, आपके कंप्यूटर के ही माध्यम से। ये क्या है आपका, तो ये सब आपका प्लेन वगैरह जितना काम हो रहा है कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है। स्कूल में भी आपकी जो स्टडी हो रही है, आपके एजुकेशन में कंप्यूटर का विशेष योगदान है। अब ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार, ये तो नॉर्मल परिभाषा था, क्या था कंप्यूटर का परिभाषा, कंप्यूटर में क्या होता है मेनली, अगर हम सामान्य परिभाषा देखें कि हम कंप्यूटर को जो निर्देश देते हैं वो निर्देश क्या होता है, इनपुट में होता है। तो हम कंप्यूटर को क्या करते हैं, इनपुट के रूप में कोई निर्देश देते हैं, फिर कंप्यूटर में क्या होता है, प्रोसेसिंग होती है, प्रोसेसिंग के बाद कंप्यूटर जो हमें रिजल्ट देता है वो आउटपुट के रूप में हमें मिलता है। तो वो क्या है आपका, एक कंप्यूटर होता है।
अब ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार कंप्यूटर क्या होता है, तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार कि कंप्यूटर क्या एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो खुद से अपने सारे कार्य करती है, जो अनेक प्रकार की तर्कपूर्ण गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। आप इसे कोई सा भी सवाल देंगे, कंप्यूटर तुरंत ही इसका क्या करेगा, आपको जवाब देगा। इस प्रकार कंप्यूटर के बुनियादी कार्य हैं। कंप्यूटर के बहुत सारे कार्य हैं, देखिए जैसे सबसे पहला कार्य डाटा को इनपुट के रूप में स्वीकार करना। अगर हम इसको कोई चीज बोल रहे हैं तो ये क्या करता है, इनपुट के रूप में स्वीकार करता है। मतलब अगर आप कोई चीज सर्च कर रहे हो, जैसे मैंने आपको बताया कि आप गूगल में सर्च कर रहे हो कि व्हाट इज कंप्यूटर, तो वो क्या करेगा, आपके बोले हुए बातों को स्वीकार करेगा, वो आपका क्या होगा, इनपुट होगा। तो जब वो स्वीकार करता है, उसमें प्रोसेसिंग होती है, फिर वो रिजल्ट आपको किस रूप में देता है, आपको आउटपुट के रूप में देता है। तो डाटा को इनपुट के रूप में स्वीकार करता है। वो इनपुट क्या-क्या हो सकते हैं, तो आपका इनपुट माउस हो सकता है, ठीक है, आपका ओसीआर हो सकता है, कीबोर्ड हो सकता है, स्कैनर हो सकता है, ट्रैक बैल हो सकता है, ये आप जो जॉयस्टिक जो आप गेम वगैरह खेलते हैं, तो ये सब क्या है, आपका इनपुट है। तो इनपुट के जरिए, इन्हीं के जरिए कंप्यूटर क्या करता है, आपको आपके डाटा को स्वीकार करता है। दूसरा क्या करता है, डाटा को दिए निर्देशों के अनुरूप प्रोसेस कर सूचना में बदलता है। अब देखिए आपने क्या किया, कंप्यूटर को कोई सूचना दी, अब कंप्यूटर क्या करेगा, उसमें प्रोसेसिंग करेगा, प्रोसेसिंग के बाद ही रिजल्ट आता है। डाटा प्रोसेसिंग में क्या होता है, डाटा प्रोसेसिंग में चीजों को कलेक्ट किया जाता है, फिर उसका प्रिपरेशन किया जाता है, फिर इनपुट के रूप में क्या दिया जाता है, सूचना या डाटा दिया जाता है, फिर उस इनपुट का क्या होता है, प्रोसेसिंग होता है कि प्रोसेसिंग क्यों होता है कि चीजें गलत तो नहीं है, आंसर सही है, इस तरह की चीजें आती हैं, ठीक है। तो क्या बताया मैंने कि आप अगर कंप्यूटर को कोई इनपुट देते हैं तो इनपुट के बाद क्या होता है, उसका प्रोसेसिंग होता है कि आप जो उसे निर्देश दे रहे हैं वो सही जा रहा है कि नहीं, कहीं गलत तो नहीं है। इवन अगर आप देखते होंगे कि अगर आप कोई गलत टाइपिंग करते हैं या कुछ गलत सर्च करते हैं तो उसमें तुरंत लिखाता है डिड यू मीन, तो वो आपसे पूछता है आप श्योर हैं कि नहीं, तो वो क्या करता है, आपके बातों को करेक्ट भी करता है। कौन, आपका कंप्यूटर। जब प्रोसेसिंग होती है तो आउटपुट के रूप में क्या होता है, रिजल्ट बाहर आता है। नेक्स्ट क्या करता है, डाटा और सूचना को भविष्य में उपयोग के लिए स्टोर करता है। निश्चित सी बात है, कंप्यूटर को हम कोई भी चीज देते हैं तो वो स्टोर करने का भी काम करता है। अगर आप कोई फोटोज, इमेज क्या कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, तो कंप्यूटर में वो काबिलियत होती है कि आपके पूरे फोटोज को सेव करके रखे। अगर आप मूवी या वीडियोस डाउनलोड करते हैं तो वो क्या करता है, आपके वीडियोस को भी रखता है। आप अगर कोई मेल कर रहे हैं तो वो मैसेजेस भी रखता है। अगर आप कोई क्या कर रहे हैं, सॉन्ग कर रहे हैं, सॉन्ग डाउनलोड कर रहे हैं, उसे भी वो करता है। इवन आप कोई वेब पेज भी खोलते हैं, उसमें कोई चीज डाउनलोड करना चाहते हैं, उसे सेव करना चाहते हैं, तो उस डाटा को भी सेव करता है कौन? आपका कंप्यूटर। सूचना का विश्लेषण करता है, जैसे कि आपने कोई इनपुट दिया, फिर वो सूचना को क्या करेगा, विश्लेषण करेगा, फिर उसे रिजल्ट के रूप में, रिजल्ट मतलब आउटपुट। देखिए सामान्य, अगर सामान्य परिभाषा में बोलूं, अगर याद करने के लिए तो याद रखिएगा, जो चीज आप सर्च करेंगे आपका जो प्रश्न होगा वो इनपुट होगा, जो आपका रिजल्ट होगा वो आपका आउटपुट होगा, और बीच में जो प्रक्रिया होगी वो आपका प्रोसेसिंग होगा। सूचना का जब विश्लेषण होता है तो किसके माध्यम से ये बाहर आता है? अगर आप क्या कर रहे हैं, प्रिंटर के माध्यम से प्रिंट के रूप में बाहर आती हैं। अगर आप गाना कोई सर्च किए हैं तो गाना को आप हेडफोन में आउटपुट के रूप में सुनते हैं। मॉनिटर में अगर आप कोई चीज सर्च करें तो स्क्रीन में दिखाई देता, तो ये क्या है, आपका आउटपुट है। अब रही बात, देखिए ये आपने देखा कंप्यूटर, यहाँ पर कई चीजें आपको देखने को मिल रही होगी। कंप्यूटर के भी ना कई प्रकार होते हैं। देखिए कंप्यूटर को अगर हम देखा जाए तो सामान्यतः जो हमारे कंप्यूटर होते हैं कार्य के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, आपका एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। क्या होता है एनालॉग कंप्यूटर? तो देखिए सामान्यतः एनालॉग कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर होते हैं जिसमें हमें मुख्य रूप से क्या देखने को मिलता है, डिजिट, अंक देखने को मिलता है। और आपका जो डिजिटल कंप्यूटर है वो क्या होता है, सारे काम को करता है, लेकिन एनालॉग कंप्यूटर किसी एक उद्देश्य के लिए होता है। अब कैसे समझेंगे कि एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है? तो एनालॉग कंप्यूटर देखिए, जैसे ये जो घड़ी है ना, ये क्या है, आपका एनालॉग कंप्यूटर है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ एक कार्य को कर रहा है, एक उद्देश्य के महत्व से कर रहा है। इसका काम क्या है, समय को दिखाना। आपको जहां जहां डिजिट दिखेगा, इवन अगर आप पेट्रोल पंप में क्या कर रहे हैं, ऑयल डलवा रहे हैं या पेट्रोल डलवा रहे हैं, तो आप देखते होंगे कि पेट्रोल पंप में एक मीटर लगा होता है। इस मीटर में क्या कितना लीटर लोगे वो सब लिखा होता है, कितना रुपए, तो क्या कर रहा है, डिजिट को दर्शा रहा है। तो ये क्या है, आपका एनालॉग कंप्यूटर है। इवन अगर आप वेट मशीन भी देखते होंगे, आप अपना वेट नापते हैं तो वेट मशीन पे क्या दिखाता है, आपका वेट दिखाता है। तो वो जो डिजिट है ना, वो भी आपका क्या एक प्रकार का एनालॉग कंप्यूटर है। मतलब आपके आसपास जहां भी आपको डिजिट वाली चीजें दिख जाएं जो क्या कर रही है, गतिशील है या गति कर रही है, जैसे घड़ी का चलना, वेट मशीन हो गया, पेट्रोल पंप का ये जो है वो कैलकुलेटर हो गया, ये सब क्या है, आपके एनालॉग कंप्यूटर है। एनालॉग कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो भौतिक मात्राओं।
को मापने का कार्य करते हैं। क्या फिजिकल क्वांटिटीज को मापने का कार्य करते हैं। इन्हें किसी विशेष कार्य को करने के लिए बनाया जाता है। इनकी मेमोरी बहुत छोटी और सीमित होती है, लेकिन डिजिटल में ऐसा नहीं होता। डिजिटल की जो कैपेसिटी होती है ना वो बहुत अधिक होती है और व्यापक होती है, लेकिन हमारा जो एनालॉग कंप्यूटर होता है उसकी मेमोरी छोटी होती है और ये सीमित कार्य को ही कर सकता है। इस कंप्यूटर की गति अत्यंत धीमी होती है। डिजिटल के अगर अपेक्षा इसको देखा जाए तो इसकी गति क्या होती है, धीमी होती है। उदाहरण के लिए आपका थर्मामीटर, आप बुखार वगैरह नापते हैं ना तो उस थर्मामीटर में जो दिखाता है वो क्या है आपका एक प्रकार का, देखिए इमेज के द्वारा समझिए आप, ये क्या है आपका एनालॉग वोल्टमीटर। वोल्टमीटर भी क्या है आपका एक प्रकार का एनालॉग कंप्यूटर है। ये पेट्रोल टंकी की मैं बात कर रही थी ना, यहाँ पर आपको जो डिजिट दिख रहा है ये क्या है, एनालॉग कंप्यूटर है। ये घड़ी, घड़ी भी आपका एनालॉग कंप्यूटर है। आप स्पीडोमीटर, इवन आप बाइक वगैरह चढ़ाते हैं, कार चलाते हैं तो उसमें क्या देखने को मिलता है, स्पीडोमीटर देखने को मिलता है। ये क्या है आपका, ये आपका थर्मामीटर है। तो ये सब क्या है आपके एनालॉग कंप्यूटर के एग्जाम्पल हैं। अगर सरल शब्दों में हम एनालॉग कंप्यूटर की बात करें तो क्या होता है एनालॉग कंप्यूटर, सरल शब्दों में देखिए कि एनालॉग कंप्यूटर वह है जो भौतिक मात्राओं जैसे आपका दाब मतलब प्रेशर, तापमान टेम्परेचर, लंबाई लेंथ, ऊंचाई हाइट आदि को मापकर उनके परिमाप को, मतलब एनालॉग जो कंप्यूटर है ना, चाहे वो लेंथ हो, आपका हाइट हो, प्रेशर हो, टेम्परेचर, उन सबको क्या करता है, अंकों में दिखाता है, डिजिट के रूप में दिखाता है। दूसरा क्या है कि एनालॉग कंप्यूटर मुख्य रूप से विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में प्रयोग किए जाते हैं। एनालॉग कंप्यूटर की इसकी स्टोरेज क्षमता सीमित होती है, ठीक है, इसकी जो स्टोरेज क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, वो एक सीमा तक ही होती है। अब बात करते हैं डिजिटल कंप्यूटर की। एनालॉग कंप्यूटर क्लियर हो गया, आप जितना भी आपको डिजिट के रूप में दे, देखने को मिलेगा वो सब आपका एनालॉग कंप्यूटर में आएगा, चाहे वो घड़ी हो, थर्मामीटर हो, वेट मशीन हो, स्पीडोमीटर हो, वोल्टमीटर हो, आपका और कौन सा जो भी आपका है जो अंकों में देखने को मिल रहा है, जो आपके अंक को दर्शा रहा है, वो आपका क्या होगा, वेट मशीन भी आपका एनालॉग कंप्यूटर होगा। अब बात करते हैं हम डिजिटल कंप्यूटर की। डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है, तो डिजिटल कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है जो गणितीय और तार्किक समस्याओं को हल करने का कार्य करता है तथा इलेक्ट्रॉनिक संकेतों पर काम करता है। इनकी गति क्या होती है, तेज होती है, इनमें मेमोरी क्षमता भी बहुत अधिक होती है और ये सटीकता के साथ क्या करता है, आपको रिजल्ट देने में सक्षम होता है।
डिजिट का अर्थ क्या होता है? डिजिट का अर्थ होता है अंक, अर्थात डिजिटल कंप्यूटर वह कंप्यूटर है जो अंकों की भी गणना करता है। आपका जो एनालॉग कंप्यूटर है ना, वो लेंथ हो, परिमाप हो, आपका हाइट हो, वेट हो, ये सबको क्या करता है, अंकों में दर्शाता है। लेकिन जो डिजिटल कंप्यूटर है वो अंकों की भी क्या करता है, गणना करता है। आप देखते होंगे कोई भी टिपिकल सवाल है, अगर आप उसको सर्च कर रहे हैं तो वो रिजल्ट आपको देता है ना, तो ये किसके माध्यम से, आपके डिजिटल कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है। लेकिन अगर आप इस घड़ी से कोई सवाल करेंगे तो क्या ये देगा? नहीं, ये सिर्फ इसका काम है समय बताना। तो ये होता है आपका मेन डिफरेंस एनालॉग कंप्यूटर और डिजिटल कंप्यूटर में। दूसरा क्या क्वालिटी है, डिजिटल कंप्यूटर वे कंप्यूटर हैं जो व्यापार को चलाते हैं, घर का बजट तैयार करते हैं। आप जितना बड़ा बड़ा फैक्ट्री देख रहे हो, कंपनी देख रहे हो, हॉस्पिटल्स देख रहे हो, स्कूल्स देख रहे हो, यूनिवर्सिटीज देख रहे हो, जहां भी आपको इसका व्यापक रूप देखने को मिल रहा है ना, ये किसके माध्यम से मिल रहा है आपको? डिजिटल कंप्यूटर के माध्यम से मिल रहा है। डिजिटल कंप्यूटर भारी मात्रा में डेटा को स्टोर कर सकता है। आप जो भी वीडियोस, सॉन्ग्स, मूवी वगैरह सब स्टोर करते हैं, वो किसके माध्यम से? डिजिटल कंप्यूटर के माध्यम से करते हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर सिस्टम के घटक के बारे में। क्या होता है आपका components of computer system. Computer का प्रत्येक घटक, या तो आप देखिए कंप्यूटर में ना मुख्यतः आपको अगर हम लोग मेनली देखें तो दो रूप में मिलते हैं, एक तो हार्डवेयर, एक तो सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर क्या होते हैं? हार्डवेयर वे होते हैं जिन्हें आप देख सकते हैं, छू सकते हैं। लेकिन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, जो सिर्फ आपके स्क्रीन में दिखाई देते हैं। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जो चांद आप देखते होंगे आसमान में चांद दिखता है, वो क्या है, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। क्यों? क्योंकि इसे आप सिर्फ देख सकते हैं, आप इसे छू नहीं सकते हैं। सामान्य व्यक्ति तो नहीं छू सकता, तो ये क्या आपका एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। कंप्यूटर में मुख्यतः तीन भाग होते हैं आपका, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और डाटा। हार्डवेयर जिन्हें हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर जिसे हम सिर्फ देख सकते हैं, डाटा क्या करता है, एक अव्यवस्थित डाटा होता है, मतलब ये व्यवस्थित नहीं होता है। जो व्यवस्थित हो वो आपका सूचना होता है या इंफॉर्मेशन होता है। इसे हम आगे डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले हार्डवेयर, तो क्या होता है हार्डवेयर? देखिए पहले आप इसे ना चित्र के माध्यम से देखिए, ये सब क्या है आपका हार्डवेयर है। क्यों? क्योंकि आप इन्हें हाथ से छू सकते हो, देख सकते हो। माइक हो गया, ये सब क्या आपके हार्डवेयर है। मॉनिटर क्या है, अभी तो फिलहाल ये हार्डवेयर है, लेकिन इसके अंदर की जो चीजें हैं ना, जो इन्हें आप छू नहीं सकते, तो ये आपका होगा। ये सब क्या है आपके माउस वगैरह, ये सब हार्डवेयर है। माइक हो गया, पेन ड्राइव हो गया, कीबोर्ड हो गया, चिप हो गया, ये सब क्या है, सीसीटीवी कैमरा हो गया, प्रिंटर हो गया, ये सब क्या है आपके हार्डवेयर, क्योंकि आप इन्हें हाथ से छू भी सकते हैं और देख भी सकते हैं।
कंप्यूटर मशीन का वह भौतिक भाग जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, हार्डवेयर कहलाता है। जैसे कि keyboard, mouse, monitor, CPU, printer, hard disk, drive, motherboard, processor, speaker, ये सब क्या आपके हार्डबोर्ड है, सॉरी हार्डवेयर है। अब सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर क्या होता है? जैसे कि मैंने आपको बताया कि सॉफ्टवेयर को आप सिर्फ छू सक छू सकते हैं। अगर हम साइंटिफिक भाषा में देखें, साइंटिफिक लैंग्वेज में देखें तो क्या होता है सॉफ्टवेयर? सॉफ्टवेयर अनुदेशों और प्रोग्रामों का वह समूह होता है जो कंप्यूटर को ये बताता है कि उसे क्या और कैसे करना है, वो क्या कहलाता है आपका सॉफ्टवेयर कहलाता है। और क्या होता है सॉफ्टवेयर? पहले आप इसे डायग्राम से देख लीजिए क्या होता है सॉफ्टवेयर। ये देखिए, ये जितने भी आप देख रहे हैं ना एप्लीकेशंस, ये सारे आपके सॉफ्टवेयर हैं। चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे आपका पीडीएफ हो, चाहे आपका गैलरी हो, गूगल ड्राइव हो, वर्ल्ड ऑनलाइन हो, मेल हो, मेल ऑफलाइन हो, गूगल डॉक्यूमेंट्स हो, ये सभी आप इवन गेम्स वगैरह जो खेलते हैं ना मोबाइल में, वो सब आप पबजी वगैरह खेलते हैं, कैंडी क्रश खेलते हैं, और भी जो गेम है वो सब क्या है आपके जितने भी गेम्स हैं, बहुत सारे गेम्स हैं, गिनती नहीं है। कार्टून वगैरह आप अगर आप देख रहे हैं तो वो सब क्या है, सिर्फ आप देख पा रहे हैं ना, इसे छू नहीं पा रहे हैं। अगर इसको आप सॉफ्ट कॉपी भी आपका क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, लेकिन वही सॉफ्ट कॉपी जब बाहर आ जाता है, आपके हाथ में आ जाता है, तो वो हार्ड कॉपी कहलाता है। तो सॉफ्ट कॉपी का अर्थ क्या है, सॉफ्टवेयर से है, और हार्ड कॉपी का अर्थ आपके हार्डवेयर से है। तो ये सब क्या है आपके सॉफ्टवेयर है। कुल मिला के आपके फोन में, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टा हो, टेलीग्राम हो, ये सारे आपके ट्विटर वगैरह, मेल वगैरह सारे सॉफ्टवेयर है, क्योंकि आप इन्हें छू नहीं सकते। कंप्यूटर का हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के अनुदेशों के अनुसार ही काम करता है। अच्छा, एक चीज है कंप्यूटर में कि बिना हार्डवेयर के सॉफ्टवेयर नहीं हो सकता, क्योंकि उसे जो निर्देशन हो, अगर देखिए अगर आपको कोई चीज सर्च करनी है कीपैड के माध्यम से, आपका टाइप टाइप जो आप करते हैं, किससे कर रहे हैं आप लोग, मोबाइल के थ्रू कर रहे हैं, तो ये क्या है, मोबाइल भी आपका एक प्रकार का हार्डवेयर है, लेकिन उसके अंदर जो एप्लीकेशन है वो क्या है, सॉफ्टवेयर है। आप कंप्यूटर में बिना माउस के, बिना सीपीयू के, इस सब के बिना काम कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि ये सब क्या आपके हार्डवेयर है, और हार्डवेयर के साथ ही आपका क्या चलता है, सॉफ्टवेयर चलता है। एक ही हार्डवेयर अलग-अलग सॉफ्टवेयर निर्देशों के आधार पर अलग-अलग कार्य करता है, बिल्कुल करता है, क्योंकि एक हार्डवेयर आपका मान लीजिए कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड से आप कितनी सारी चीजें को सर्च करते हैं, डाउनलोड करते हैं, डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, पीडीएफ बनाते हैं, तो ये सब क्या कर रहा है, एक हार्डवेयर बहुत सारे कार्यों को एक साथ कर सकता है। सॉफ्टवेयर को हम छू नहीं सकते, ना ही भौतिक रूप में देख सकते हैं।
इस प्रकार चलित हार्डवेयर यदि कंप्यूटर का शरीर है, अगर हार्डवेयर कंप्यूटर का शरीर है तो सॉफ्टवेयर उसकी आत्मा है। कितनी अच्छी बात कही है। शरीर को क्या करते हैं हम देख सकते हैं, प्रॉपर महसूस कर सकते हैं, छू सकते हैं, लेकिन जो आपका सॉफ्टवेयर है वो हमारे अंदर की आत्मा है, आत्मा को कोई नहीं जानता। तो वैसे ही सॉफ्टवेयर क्या है, आपका आत्मा है, बिल्कुल वैसा ही जैसे हमारे शरीर का आत्मा, और कंप्यूटर की आत्मा क्या है, आपका सॉफ्टवेयर है, जिसके कारण कंप्यूटर जिंदा है। अगर हमारे अंदर आत्मा है इसलिए हम जिंदा हैं, चल पा रहे हैं, महसूस कर पा रहे हैं, लेकिन हम आत्मा को ना देख सकते हैं। सॉफ्टवेयर में हम चीजों को देख सकते हैं, लेकिन हम अपनी आत्मा को साक्षात रूप से नहीं देख सकते। तो एक प्रकार से ऐसे समझ सकते हैं कि हमारे शरीर में जिस प्रकार आत्मा है, आत्मा के बिना हमारे शरीर का अस्तित्व नहीं है, उसी प्रकार आपके सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर का अस्तित्व नहीं है। तो ये तो हो गया हार्डवेयर सॉफ्टवेयर। अब बात करते हैं डाटा की। ये डाटा क्या होता है? तो देखिए, डाटा जो होता है वो कच्चे तथ्यों को, रॉ फैक्ट्स को और सूचनाओं का क्या करता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। डाटा जो होता है वो अव्यवस्थित संकलन होता है, जिससे कोई सार्थक निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता, क्योंकि अव्यवस्थित होता है, ये व्यवस्थित नहीं होता है। व्यवस्थित क्या होता है आपका? व्यवस्थित आपका सूचना होता है, सूचना होता है या इंफॉर्मेशन होता है। डाटा आपका अव्यवस्थित होता है। इधर ध्यान दीजिएगा, डाटा का मतलब हम सिर्फ एक सीमित रूप में लेते हैं ना, लेकिन यहाँ पर डाटा का मतलब आप देखिएगा कि डाटा का मतलब है किसी भी इंफॉर्मेशन को स्टोर करना। जैसा कि हम जब हम कंप्यूटर में कोई चीज सेव या स्टोर करते हैं तो वो डाटा के रूप में कंप्यूटर में स्टोर होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, डाटा कहते हैं। लेकिन अगर इंफॉर्मेशन की बात करें, इंफॉर्मेशन को भविष्य के उद्देश्य के लिए किसी वेबसाइट, एप्लीकेशन या किसी अन्य क्लाइंट के लिए स्टोर किया जा सकता है। सबसे आम इंफॉर्मेशन यूजर्स इंफॉर्मेशन है, जैसे ये इंफॉर्मेशन के बारे में बता रहा है कि आपकी जानकारी, आपका डेटा क्या होता है। तो ये डेटा क्या करता है, डेटा को बता रहा है कि आप डेटा को क्या कर सकते हैं, आप उसे स्टोर कर सकते हैं। और ये डाटा भी कई प्रकार के होते हैं, आप कई क्षेत्र में काम करते हैं, आप देखते होंगे आप बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं, आप कंपनियों में काम कर रहे हैं, आप इंस्टीट्यूट में काम कर रहे हैं, प्रशासनिक क्षेत्र में काम कर रहे हैं। तो ये क्या है, डाटा एक प्रकार की जानकारी है जो क्या होती है, अव्यवस्थित होती है। उसको व्यवस्थित करने के लिए एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन तैयार किया जाता है। डाटा कई प्रकार के होते हैं, जैसे ऑडियो डाटा। अब आप अपने मोबाइल में देखते होंगे गैलरी होती है, गैलरी में आपका फोटो होता है और एक और ऐप होता है म्यूजिक ऐप, उसमें क्या होता है आपका सब सॉन्ग्स होता है। वीडियो डाटा, ग्राफिक्स डाटा, मतलब ये क्या कर रहा है, डाटा के प्रकार बता रहा है कि डाटा की भी कोई सीमा नहीं है, डाटा आपके जरूरत और उपयोग पर डिपेंड करता है। और भी कई प्रकार के डाटा होते हैं जिन्हें इंफॉर्मेशन के रूप में उपयोग में लिया जाता है।
इधर ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छी बात कहा गया है कि ज्यादातर लोगों का क्या मानना है, ज्यादातर लोग मानते हैं कि डाटा सिर्फ कंप्यूटर से संबंधित होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो हमारा डाटा होता है ना, वो सिर्फ कंप्यूटर से ही नहीं बल्कि कहाँ से संबंधित होता है, ये कहीं से भी प्राप्त हो सकता है। मतलब हमें ऐसा लगता है कि डाटा सिर्फ हमें कंप्यूटर से मिल सकता है, लेकिन डाटा का मतलब आपके कंप्यूटर तक सीमित नहीं है। डाटा आप ऐसे ले सकते हैं कि अगर आप किसी गांव में जा रहे हो, सर्वे कर रहे हो, कितने गांव हैं, गांव में कितने कुएं हैं, तालाब कितने हैं, बच्चे कितने हैं, महिला कितने हैं, पुरुष क्या हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, एक प्रकार का डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। फिर आप उसका क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे, उसके सही आंसर तक पहुंचेंगे कि एग्जैक्टली क्या है। तो डाटा क्या है, आपके किसी भी अव्यवस्थित क्या है, एक जानकारी है। अब उदाहरण के लिए जैसे कि एक स्कूल में छात्रों की संख्या, एक क्लास में छात्रों की संख्या, सबसे पहले स्कूल में छात्रों की संख्या क्या है, फिर स्कूल के बाद आपके क्लास में छात्रों की संख्या, फिर स्कूल में टीचरों की संख्या, किसी शहर की आबादी, देश की करेंसी, डाटा कुछ भी हो सकता है। कहने का मतलब ये कि डाटा सिर्फ आपके कंप्यूटर तक सीमित नहीं है, कंप्यूटर डाटा आपका कुछ भी हो सकता है। कुछ डाटा बहुत छोटे होते हैं और कुछ डाटा बहुत ज्यादा विशाल होते हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए कि स्कूल में 50 छात्र हैं तो हमें सिर्फ 50 छात्रों का ही डाटा मिलेगा, लेकिन अगर इस डाटा के अंदर उन छात्रों का हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने सिर्फ इतना डाटा सीमित था कि डाटा सिर्फ स्कूल में कितने 50 विद्यार्थी हैं। अब डाटा को विस्तार कैसे कर सकते हैं कि विद्यार्थी कहाँ से आए हैं, इनके कितने भाई बहन हैं, ये कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, पेरेंट्स का नाम, पेरेंट्स क्या काम करते हैं, पेरेंट्स और कहाँ से जुड़े। तो क्या हो रहा है, डाटा क्या हो रहा है, विस्तारित हो रहा है, इसका विस्तार हो रहा है और ये व्यापक हो रहा है। तो डाटा छोटा भी होता है और डाटा बड़ा भी होता है। और क्या लिखा है, उस क्लास के टीचर का आ, कौन है। अगर स्कूल में 50 छात्र हैं तो उन 50 छात्रों के टीचर कौन कौन है, वो कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ते हैं, बच्चे कौन से सब्जेक्ट में वीक है, किसमें स्ट्रांग है। तो ये डाटा का क्या हो रहा है, विस्तार हो रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि डाटा आपके ना यूज पे डिपेंड करता है, आपकी जरूरत पे, कि डाटा छोटा होगा या बड़ा होगा। बाकी अगर डाटा के नेचुरल स्वभाव की बात की जाए तो डाटा अपने आप में क्या होता है, छोटा भी होता है और बहुत विशाल भी होता है। डाटा क्या होता है, डाटा हमारे आ, किसी भी भाषा में हो सकता है और किसी भी नंबर में हो सकता है। मतलब डाटा का ऐसा कोई पर्टिकुलर ना कोई लैंग्वेज बोला गया है, ना ऐसा कोई पर्टिकुलर एक डिजिट बोला गया है। डाटा कैसा भी हो सकता है, चाहे वो ग्राफ में भी हो सकता है, आपका आपका अंक में भी हो सकता है, अक्षर में भी हो सकता है और किसी भी रूप में हो सकता है। जैसे डाटा को कई प्रकार से विभाजित किया गया है। पहला आपका संख्यात्मक डाटा या न्यूमेरिकल डाटा, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है संख्यात्मक, मतलब इसमें क्या कैसा डाटा होगा, ये संख्यात्मक डाटा होगा, ये अंकों से बना डाटा होगा जिसमें जीरो से लेके एक दो नौ जहां तक अंक का प्रयोग हो सकता है। अंक चूंकि नौ तक ही होते हैं तो नौ तक का अंक पर क्या होता है, प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार का डाटा क्या होता है, ये अंक गणितीय क्रियाओं में प्रयोग इसका हम कर सकते हैं। जैसे विद्यार्थियों का प्राप्तांक, कर्मचारियों का वेतन आदि में क्या होता है, इस का इस डाटा का उपयोग होता है। ये क्या है आपका संख्यात्मक डाटा का एक एग्जाम्पल है, आप इमेज के थ्रू समझ सकते हैं। दूसरा डाटा आता है आपका चिन्हात्मक डाटा, अल्फा न्यूमेरिक डाटा। इसमें क्या होता है, चिन्ह या चिन्ह के माध्यम से हम डाटा को देख सकते हैं, चाहे वो चिन्ह आपका अक्षर के रूप में भी हो सकता है, अंक के रूप में भी हो सकता है, और आपका किस रूप में भी हो सकता है, डायग्राम के रूप में भी हो सकता है। चिन्ह तो है, मतलब इसमें हम किसी भी चीज का प्रयोग कर सकते हैं, वो अक्षर भी हो सकता है, अंक भी हो सकता है और आपका चिन्ह भी हो सकता है। इसमें अंक गणितीय क्रियाएं नहीं की जा सकती, पर इनकी तुलना जरूर की जा सकती है। किसमें, आपके चिन्हात्मक डाटा में। जैसे कर्मचारियों का पता, आपका कर्मचारियों का जो वेतन है वो संख्यात्मक डाटा में होगा, लेकिन आप चिन्हात्मक डाटा के थ्रू क्या करेंगे, किसी का एड्रेस जान सकते हैं। ये क्या है आपका चिन्हात्मक डाटा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चिन्हों का प्रयोग हो रहा है, ये आपके कुछ वर्ड्स हैं। दूसरा है आपका साउंड डाटा, तीसरा आपका साउंड डाटा। सिंपल सी बात है, जहां पर साउंड की बात हो रही है वहां पर क्या होगा, आपका वॉइस देखने को मिलेगा। ऐसा डाटा जो हमें साउंड या आवाज के रूप में मिलता है वो साउंड डाटा कहलाता है। जैसे हम अपने टीचर का क्लास सुनकर लिखते हैं, मैं भी क्या हूँ, एक प्रकार की साउंड डाटा हूँ। क्यों? क्योंकि आप कान में ईयरफोन लगाकर या बिना ईयरफोन लगाए भी मेरी आवाज को, मेरे साउंड को क्या कर पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। तो मैं एक प्रकार की क्या हूँ, साउंड डाटा हूँ, क्योंकि मैं साउंड के रूप में आपको डाटा क्या कर रही हूँ, प्रोवाइड कर रही हूँ या प्रदान कर रही हूँ। डाटा साउंड डाटा होगा और जो हमने नोट किया है वो क्या होगा, अल्फा न्यूमेरिक डाटा होगा। तो समझ में आ रहा है, अगर आप जिस चीज को क्या कर रहे हैं, नोट कर रहे हैं, वो आपका अल्फा न्यूमेरिक डाटा होगा, क्योंकि अल्फा न्यूमेरिक डाटा आपका किसमें होगा, आपका अंकों में भी होगा, अक्षरों में भी होगा, चिन्हों के माध्यम से होगा। चिन्हों के माध्यम से अगर आप कोई डायग्राम वगैरह यूज करते हैं तो, और जो मैं बोल रही हूँ, जो वॉइस आ रहा है, जो साउंड आ रहा है, वो आपका साउंड डाटा है। ये क्या कर रहा है, साउंड की फ्रिक्वेंसी को दर्शा रहा है, ये आपका साउंड है, ठीक है।
नेक्स्ट है वीडियो डाटा। सेम जो ऑडियो डाटा था, साउंड डाटा था, वैसे ही आपका वीडियो डाटा है। आप मुझे साक्षात देख पा रहे हैं, आप मूवी में जो देखते हैं, आप आप जो वेब सीरीज वगैरह देखते हैं, आप जो यूट्यूब देखते हैं, जो आप क्लासेस वगैरह अटेंड करते हैं, कैसे? एक वीडियो के माध्यम से, एक दृश्य सामग्री कह सकते हैं, मतलब आप दृश्य से क्या कर रहे हैं उसे समझ पा रहे हैं। तो दृश्य के माध्यम से आप जिस डाटा को उपयोग कर रहे हैं, वीडियो में क्या होता है, आपको साउंड भी दिखाई देता है और स्ट्रक्चर भी दिखाई देता है, मतलब आपके दो इंद्रियों का प्रयोग हो रहा है, एक तो आप सुनने का प्रयास कर रहे हैं और एक देखने का। तो ये क्या आपका वीडियो डाटा है। वीडियो डाटा में आपको हर चीज किस रूप में मिलेगी, आपको ऑडियो और वीडियो दोनों में मिलेगी। यहाँ पर मुख्य रूप से ना वीडियो का मतलब है जिसे आप देख सकते हैं, जरूरी नहीं कुछ में आप क्या करते हैं म्यूट कर देते हैं, लेकिन वीडियो तो चलता रहता है ना, आप उसे देख पा रहे हैं, सिंपल सी बात। तो ये क्या होगा, चलित रूप से जो चीजें आपको दिखाई देंगी वो वीडियो होगा, लेकिन वही चलित रूप जो होगा वो स्टैचू हो जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा आपका इमेज डाटा हो जाएगा। तो डाटा की अपनी कोई सीमा नहीं है, डाटा कैसा भी हो सकता है। ये आपको कुछ एग्जाम्पल है कि वीडियो डाटा, साउंड डाटा और क्या अल्फा न्यूमेरिक डाटा, आपका न्यूमेरिक डाटा, तो ये सिर्फ एग्जाम्पल है, डाटा कैसे भी हो सकते हैं आपके। ये क्या है आपका वीडियो डाटा का एक चिन्ह है कह सकते हैं हम, या लोगो कह सकते हैं। ग्राफिक डाटा, अब इसे देख लीजिए, ग्राफ के द्वारा भी आप देखते हैं इकोनॉमिक्स में इस सब का प्रयोग होते हैं कि कितना ग्रोथ हुआ फिर डाउन हो जाता है, तो ये सबको आप ग्राफ के जरिए, जिस डाटा को आप ग्राफ के जरिए क्या करते हैं प्रदर्शित करते हैं या जानने का प्रयास करते हैं, वो आपका ग्राफिक डाटा होगा। बस इतना ही, बस चलिए आज के लिए इतना ही। आगे की जो टॉपिक बचे हैं वो हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। बाकी थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।